सब्सक्राइब करें एनी स्टाइल चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें आने वाले वीडियो की नौटिफिकेशन के लिए हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो मैं चैनल एनी स्टाइल गईस आज के मेरी वीडियो में आप सभी के लिए ऐसा फेस पेक लेकर आई हूँ जो स्किन को बहुत ज़ादा ग्लोईग बनाता है अगर आपके फेस पे पिगमेंटेशन हो गई है तो पिगमेंटेशन को भी कम करता है फेस पे पिमपल्स है उसे भी ठीक करता है चेहरे पे जाईया डार सरकिल को भी खतब करता है आप इस face pack को सब्ता में दो बार अपने face पे और net पे लगाईए आपको बहुत अच्छे result देखने को मिलेंगे अगर आपकी skin सामनी है तो आपका रंग निखर जाएगा और चेहरे पर एक extra glow आएगा तो आएए देखते हैं क्या है ये face pack तो आएए स्टार्ट करते हैं आच्छा वीडियो लेट्स को स्टार्टेड गाईस इस face pack को बनाने के लिए एक बाउल में थोड़ा सा बेसन लेंगे हम सभी जानते हैं कि बेसन हमारी skin को glowing बनाता है साथ हम इसमें थोड़ा सा धई एड करेंगे धई में electric acid पाया जाता है जो हमारी skin को बहुत जादा glowing बनाने में help करता है अब हम इसमें थोड़ा सा honey एड करेंगे honey में antibacterial good पाये जाते हैं जो हमारी skin के wrinkles को कम करते हैं skin को glowing बनाते हैं साथ ही skin को soft और hydrate बनाते हैं अगर आपके face पे dryness है तो honey dryness को भी खतम करता है साथ ही यह हमारी skin को बहुत जादा soft बनाता है मैं यहाँ पर थोड़ा सा honey एड कर रही हूँ अब हम इसमें थोड़ी से healthy एड करेंगे healthy में antibacterial good पाये जाते हैं अगर आपके face पे बहुत जादा pimples हो गई है तो यह pimples को खतम करती है साथ ही इस सामनी तश्चा को गोरा बनाती है skin को glowing बनाती है and guys अगर आपके face पे केल मुहां से हो गई है तो यह उन्हें भी कम करती है और सबसे लास्ट में एक खास ingredients अब हम इसमें खोड़ी सी कॉफी अड़ करेंगे कॉफी में एक्सोलियेट गुन पाये जाते है जो हमारी skin को sauce और glowing बनाती है अगर आपका रंग काला है तो उसे भी गोरा करने में help करती है अब इसमें खोड़ी सी कॉफी अड़ करेंगे साथ ही कॉफी में कैसी पाया जाता है जो हमारी skin को sauce बनाने में बहुत जादा help करता है इन ingredients को अच्छे से mix कर लेंगे इस तरीके से गाइस इन आप अच्छे से mix कर लेजिए तो इसमें गुलाब जल भी add कर सकते हैं गुलाब जल हमारी skin को sauce और glowing बनाने में काफी help करते हैं इस तरीके से आपका ये face pack बनकर ready हो गया है इन्हें आपको सब्ता में दो बर अपने face पे और neck पे लगाना है 15 minutes तर सूपने के लिए छोड़ देना है जब ये अच्छे से सूप जाये तब हलके गुन गुने पानी से आपको अपने चेरे को धो लेना है तो guys काफी अच्छा face pack है आप इसे जरूर ट्राय करके देखें आपको बहुत अच्छे रिजल देखने को मिलेंगे इस तरीके से guys इस face pack को आपको अपने पूरे face पे और neck पे लगाना है और इस तरीके से इसको 15 minutes सूखने के लिए छोड़ देना है जब इस अच्छे से सूख जाये तब हलके गुन गुने पानी से आपको अपने चेरे को धो लेना है guys 15 minutes बाद आप मेरे हाथ में फरक देख सकते हैं मेरा हाथ कितना ज़्यादा white हो गया है तो guys इस आप जरूर ड्राय करके देखों आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे तो guys यह था आज का वीडियो I hope you guys आपको यह face pack पसंद आया होगा और इस face pack को आप जरूर ड्राय करके देखों